नमस्कार, जय हिंद। क्या आपको पता है कि जब आप tiger safari कर रहे होते हैं या कोई भी एक सफारी कर रहे होते हैं तो जानवर आप पर अटैक क्यों नहीं करता है? पर कुछ इंसिडेंसेस में यह भी पाया गया है कि जानवर ने अटैक किया भी है। आखिर इसके पीछे का माजरा क्या है, यह भी समझेंगे इस सेशन में। और फिलहाल आपको बता दें कि इंतजार नहीं कर रहे हैं ये लोग कि आप इनके टेरिटरी में जाकर सफारी करें, क्योंकि देखा गया है कि मनुष्य अपनी कुछ प्रवृत्तियों को छोड़ नहीं सकता और कुछ इंसान जब सफारी करने जा रहे होते हैं तो जानबूझकर वो कोशिश करते हैं कि वो इरिटेट कर दे वहां के जानवरों को, और जानवर फिर अपना रूप दिखाता है। ये वैसे तो बड़े शांत स्वभाव के हैं, अपना आराम से मस्त जिंदगी जी रहे होते हैं, पर जब ऐसी कोई चीज होती है जहां सफारी हो रही होती है, लोग भर भर के पहुंचते हैं इनको देखने के लिए कि कैसे शिकार कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं ये लोग, और अगर उनमें से कोई व्यक्ति ने जरा सा भी इनको परेशान किया तो फिर इनका असली रौद्र रूप देखने को मिलता है। तो क्या सफारी करेंगे? या ये करना तो चाहिए और कर भी सकते हैं, पर आपको बरतनी पड़ेगी कुछ एहतियात। पर सुप्रीम कोर्ट ने एक आदेश दिया है, एक अभी रूलिंग आई है जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने मान रखा है कि आप इनके एरिया में जाकर अगर सफारी कर रहे हो तो आप बहुत गलत कर रहे हो, we can not allow this to happen. आइए समझते हैं कि माजरा क्या है। माजरा पहले आपको बता दें कि this was actually an idea of N T C A, National Tiger Conservation Authority. इसके बारे में भी जान लेते हैं। ये अथॉरिटी है जो कि एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, मतलब लॉ द्वारा बनाई गई है, मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट, फॉरेस्ट और क्लाइमेट चेंज के तहत। एक अमेंडमेंट हुआ था उन्नीस सौ बहत्तर wildlife protection act, wildlife protection act उन्नीस सौ बहत्तर नाइनटीन सेवेंटी टू का एक अमेंडमेंट होगा दो हज़ार छह में, जब ये बॉडी बनकर आएगी नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी, और इसका रिकमेंडेशन टाइगर टास्क फोर्स ने दिया था कि टाइगर्स को बचाने के लिए हमें एक पूरा स्थित, एक एस्टैब्लिश्ड बॉडी चाहिए जो सिर्फ एक दिशा में सोचे, वो है टाइगर का कंजर्वेशन। और इसने बहुत अच्छे काम किए हैं, अचीवमेंट इसके बहुत अच्छे हैं, क्योंकि टाइगर का पॉपुलेशन लगातार बढ़ता ही जा रहा है। तो स्वाभाविक सी बात है, जब ये टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी बनी तो हर चीज ये tiger conservation, tiger centric, animal centric के तौर पर सोच रही थी। ntca की दो हज़ार उन्नीस में एक गाइडलाइन आती है और उस गाइडलाइन में सुप्रीम कोर्ट को एक सेंट्रिसिज्म चेंज होते दिखा, या सेंट्रिक अब एनिमल ना होते हुए टूरिस्ट सेंट्रिक गाइडलाइन ये देने लगे। क्या टूरिस्ट सेंट्रिक गाइडलाइन थे आपको बताएं। एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है jim corbett national park का, जहां पे tiger safari की जाती है। दो हज़ार उन्नीस के एक रूल के हिसाब से ntca के ये चाहते हैं कि नेशनल पार्क के अंदर बिल्कुल एक ऐसे एग्जॉल्टेड जूस बनाए जाएं, एक सफारी का पूरा एक प्रावधान बनाया जाए जहां पे खूब सारी सफारियां हों। तो मतलब ये टूरिस्ट सफारी करते हुए अंदर तक पहुंचेंगे नेशनल पार्क में।
अब आपको समझना होगा कि क्या और क्या नहीं हो रहा है। दो हज़ार उन्नीस का गाइडलाइन है और वहां पे ये बोला जा रहा है guidelines provided for establishing tiger safari in buffer and fringe areas of tiger reserves to reduce pressure of tourism from core और क्रिटिकल टाइगर हैबिटेट। मतलब कोर और क्रिटिकल टाइगर हैबिटेट में कोई नहीं जाए, इसलिए आप बफर और फ्रिंज जोन पे कोशिश कर रहे हैं tiger safari बनाने का। ये बात की एनटीसीए ने दो हज़ार उन्नीस के गाइडलाइन की। मतलब वो अपने घर में ही रहेंगे, हम शायद उतने अपने घर में से निकलकर उनके घर में चाहते हैं और वहां जाके हम उनको परेशान कर रहे हैं। कोर एरिया, बफर एरिया और ट्रांजिशन एरिया समझना बहुत जरूरी है। यहाँ पे यहां कंफ्यूजन सबसे बड़ा यह है, कोर एरिया में कोई भी ह्यूमन एक्टिविटी परमिटेड नहीं होती, कोई भी ह्यूमन एक्टिविटी कोर एरिया में परमिट नहीं होती है। अगर आप नेशनल पार्क को देख रहे हैं तो नेशनल पार्क का ये कोर एरिया है और इस कोर एरिया में कहा जाता है टाइगर की डेंसिटी सबसे ज्यादा है, यहाँ प्रे बेस सबसे ज्यादा है और टाइगर के रहने के लिए जो उसने अपना एक नीश चुना है वो भी यहाँ सबसे बेहतर बना हुआ है। वो इसके बाहर निकल सकता है, बफर जोन में घूम सकता है। तो ये पूरा नेशनल पार्क आपका कोर और बफर में बटा रहता है। इसके बाद आपकी ट्रांजिशनल एरियाज आ सकती हैं। No human activity can be permitted inside the core area. दूसरा है बफर एरिया। बफर एरिया में कुछ चीजें हो सकती हैं, पर पहले आप ये समझ लीजिए कि लीगल स्टेटस नेशनल पार्क का है क्या। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट ने नेशनल पार्क को बिल्कुल एक इनवॉयलेबल स्टेटस दिया है, अपने अंदर डिफाइन किया है। इसकी बाउंड्रीज भी जो होंगी वो फिक्स होंगी लेजिस्लेशन के द्वारा। अगला सवाल जो आपके मन में उठता है कि कौन घोषित करता है नेशनल पार्क को, आज से डाउट क्लियर रखिएगा। It is even central government and even the state government that can try to designate any area in their call as your national park. दोनों सरकारें कर सकती हैं। अगला सवाल, क्या आप कर सकते हैं क्या आप नहीं कर सकते? याद रखिएगा, अगर आप नेशनल पार्क में हैं तो अमूमन आपको बता दें आपके कोई ह्यूमन एक्टिविटी अलाउड नहीं होती। और ये बात की जा रही है कोर एरिया की। Grazing of livestock, private tenurial rights are not permitted here. आप ना रुक सकते हैं ना ग्रेजिंग करा सकते हैं। Species mentioned in the schedules of the Wildlife Protection Act are not to be disturbed, hunted or captured here. No person shall destroy, remove or exploit any wildlife from national park or destroy or damage the habitat of any animal or deprive any wild animal of its habitat. उनका घर है, आप उनके घर से उनसे कुछ छीन नहीं सकते। पर they cannot be downgraded to the status of a sanctuary. मतलब sanctuary भी defined है, ये नेशनल पार्क से नीचे के दर्जे में आती है, लीगल स्टेटस में देखा जाता है। पर पर the areas are open to the public for recreational purposes such as hiking, camping and wildlife watching safaris. पर ये कहां? ये बफर और फ्रिंज एरिया पे होती है, कोर एरिया में नहीं। कोर एरिया में अगर सफारी होने लगी तो बस वन वे रास्ता है, वो आप अंदर जाएंगे, बाहर मुश्किल है कोई आएगा। पर अभी हम आपको बताएंगे कि टाइगर जब एक जीप को देखता है और आपको उसके साथ देता है तो अटैक क्यों नहीं करता, अभी बताएंगे हम। सुनिएगा, गौर से सुनिएगा।
क्रिटिकल वाइल्ड लाइफ हैबिटेट्स क्या है, ये दो भेद आपके सामने आएंगे, समझिएगा। नाम से लग रहा है क्रिटिकल वाइल्ड लाइफ हैबिटेट, ये ऐसे एरिया बनाए गए थे जो डिफाइन किया गया फॉरेस्ट राइट एक्ट दो हज़ार छह में। क्रिटिकल वाइल्ड लाइफ हैबिटेट नाम से लग रहा है क्रिटिकल है, दो हज़ार छह के फॉरेस्ट राइट एक्ट में डिफाइन किया गया था। कुछ ऐसी एरिया जो नेशनल पार्क और सेंचुरीज में है, that must be inviolable, that must be protected at all cost. अगला समझिएगा, एक नाम होता है critical tiger habitat. Critical tiger habitat nineteen seventy two के वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में ही मेंशन है और इसका मतलब है कि वो ऐसा एरिया है, ये कोर एरिया है जहां पर इनवॉयलेबल है, आप कोई एक्टिविटी नहीं कर सकते हैं। आप फर्ज करिएगा कि एक जीप में बहुत सारे लोग बैठे हैं और टाइगर को अपने सामने देख रहे हैं। टाइगर को क्या दिख रहा है अब हम ये बता दें, जो अमूमन एक रिसर्च किया गया उसमें पता चला कि टाइगर को आप नहीं दिखते हैं, टाइगर आपकी जीप को देखकर समझता है कि ये एक ऐसी ही एंटिटी है, एक नॉन पैसिव है या या एक ऐसी एंटिटी है जो कि शायद एक रॉक टाइप की है, उसको बस वही दिख रहा है, उसको आप नहीं दिख रहे होते हैं। पर जैसे ही कुछ ऐसे लोग होते हैं तो जानबूझकर उठ उठ के हल्ला मचाते हैं, टाइगर को ऐसे करते हैं, हट हट ऐसे करने लगते हैं, उन पे टाइगर अटैक इसलिए करता है क्योंकि अब टाइगर को लगता है कि जीप का कवर खत्म, ये सस्पिशियस आदमी ये कौन है, ये बाहर निकल रहा है जीप से, इसी को खाओ, यही प्रे है। अगर आप जीप में सावधानी से बैठे हुए हैं, अपने हाथ वाथ अंदर करके, तो उसको जीप दिखती है, आपसे उसको कोई फर्क नहीं पड़ता, वो आपको देख भी नहीं पाएगा। बट जो इंसान खड़े हो जाते हैं जीप में और उस पर कुछ भी हमला करते हैं या खाना फेंकते हैं, कुछ फेंकते हैं, तो वो सबसे डेंजरस काम है। इसीलिए कभी भी सफारी करते समय समझिएगा, सुप्रीम कोर्ट को पूरा यकीन था कि कुछ लोग ऐसा कर रहे हैं, इसीलिए बोला भाई मत करो, अंदर सफारी मत बनाओ, ये तो बेकार का अटैक बढ़ जाएंगे टाइगर के लोगों के ऊपर, या कोई भी ऐसे एनिमल सफारी में वो अटैक कर सकते हैं। अदरवाइज वो आपको नहीं देखते हैं, वो सिर्फ जीप को ही देखते हैं। जीप का कलर भी ऐसा ही रहता है जो शायद उनको समझ में आता है कि ये ऐसे ही पे आप देखेंगे टाइगर आपके सामने बैठा होगा, वो कुछ भी नहीं बोलेगा, पर अगर कोई बाहर निकलने की कोशिश करे, कुछ फेंके उसकी तरफ, तो समझ जाता है कुछ सस्पिशियस एक्टिविटी है और तब वो अटैक करता है। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको पसंद है तो जरूर लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करिएगा। आपको बता दें कि हमारे बैचेस चालू हो रहे हैं जनवरी नाइनटीन से। अब नहीं जुड़ेंगे तो कब जुड़ेंगे? अब समय आ चुका है, एग्जाम भी पास आ रहा है, जुड़ जाइए। CMC कोड है और आपको बहुत लाभ मिलेगा। कॉम्प्रिहेंसिव जीएससी सेट का प्रिपरेशन है, लाइव क्लासेस है, स्पेशल फोकस एनसीईआरटीज पे भी है, प्लस एक हो रहा है Unacademy Civil Services Championship, कब है? इक्कीस जनवरी को ग्यारह बजे भी है, पांच बजे है, जब आपका मन करे देने का दीजिए, पर दीजिएगा जरूर। इतना मेहनत करके टेस्ट पेपर बनाया जा रहा है आपके लिए। रैंक तो देखिए क्या रहा है आपका, अगर रैंक वन आया तो मैकबुक मिल जाएगा, रैंक टू टू फाइव आया लैपटॉप मिल जाएगा, आपको स्मार्टफोन मिल सकता है, प्रीलिम्स टेस्ट सीरीज का एक्सेस फ्री में मिल सकता है। CMC कोड पर अभी नीचे जाइए, डिस्क्रिप्शन पे क्लिक करिए, लिंक है वहां क्लिक करके CMC कोड डाल के रजिस्टर कर लीजिए। साथ ही में हमारी टेस्ट सीरीज भी लॉन्च है, जिसमें प्रीलिम्स टेस्ट सीरीज हमारी टू फोर नाइन नाइन में है। हमारी जो डिस्टेंस लर्निंग प्रोग्राम है आप तक बुक पहुंचाई जाएगी printed eight nine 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 में है, और आपको डिजिटल नोट्स मिलेंगे थ्री फोर नाइन नाइन में। आप इन सब का लाभ ले सकते हैं। प्लस मॉक इंटरव्यूज हमारे यहाँ चल रहे हैं, तो जिनका इंटरव्यू कॉल आया हुआ है जरूर अपना मॉक दे दीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so much, take care, जय हिंद।